राधे राधे दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम बनाएंगे kofta curry और ये kofta ना बहुत स्पेशल होने वाला है, बहुत ज़्यादा टेस्टी होने वाला है। ये kofte है फूल गोभी और पालक के, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होगा, साथ में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी और बनाना भी आसान है। तो चलिए जल्दी से रेसिपी देख लेते हैं। एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट kofte आपके बनके तैयार होंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे फूल गोभी लिए हैं, फूल गोभी को कट कर लेंगे। आप चाहे तो इसे घिस के ले सकते हैं, पर हम यहाँ पे ना चॉपर में इसे महीन चॉप कर लेंगे। तो एक बार में जितना गोभी इस चॉपर में आया है हम रख लिए हैं, महीन चॉप कर लिए हैं। अब इसे एक बड़े से बाउल में निकाल लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे पालक। तो पालक को महीन चॉप करके अच्छे से धो लिए हैं। तो पूरे पालक को हम इसमें डाल लिए हैं। आधा कप इसमें बेसन डालेंगे और ज़रूरत हुई तो बाद में बेसन और डाल सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर। टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे और अब हम इसे मिलाएंगे और कुछ नहीं डालना है। बिना पानी डाले आप इसे मिक्स कीजिएगा, क्योंकि पालक में ना बहुत ज़्यादा मॉइस्चर रहता है और थोड़ा बहुत पानी भी रहता है गोभी में भी, तो बिना पानी डाले आप इसे मिक्स कीजिएगा। अगर आप पानी डालेंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा। और अगर आपको लगे कि बेसन और चाहिए तो बेसन डाल सकते हैं, पर यहाँ पे आप देख सकते हैं बेसन की ज़रूरत नहीं है। बहुत अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। तो अब छोटा-छोटा हम बॉल बना लेंगे। तो देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये प्लेन प्लेन बॉल बन रहा है। बड़ा छोटा जैसा भी आप बनाना चाहते हैं बना लीजिए। पूरे बॉल बना के तैयार कर लिए हैं। गैस पे तेल चढ़ाए थे, तेल बहुत अच्छे से गर्म हो गया है। तो इसमें सारे kofte डाल देंगे। गैस का फ्लेम आप मीडियम रखिएगा और अच्छा सा कलर आने तक इसे फ्राई कर लीजिएगा। अगर आप तेज़ आंच पे इसे फ्राई करेंगे तो ये ऊपर से बस कलर ले लेगा, अंदर तक अच्छे से फ्राई नहीं होगा। तो स्लो और मीडियम के बीच रखिएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं kofte ना बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, हम इसे निकाल लिए हैं। आप इस kofte को ना ऐसे सॉस के साथ भी खा के देखिएगा, अच्छा लगेगा। पर हम बनाएंगे ग्रेवी, इसके लिए एक्स्ट्रा तेल निकाल दिए हैं कढ़ाई में से। इसमें कुछ खरा गरम मसाला डाल दिए हैं, जैसे तेज़ पत्ता, दालचीनी, बड़ी इलायची, जीरा और जो भी गरम मसाला आपको पसंद है डाल सकते हैं। जब ये सब भुन जाए तो दो बड़े साइज के प्याज को महीन चॉप करके डाल दीजिएगा। प्याज जब 50% भुना जाए तो अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें ऐड कर लीजिएगा। देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो गया है। तो एक चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट हम यहाँ पे डाल देंगे और अब हम प्याज को बिल्कुल ब्राउन होने तक भुनेंगे। तो साथ में अदरक लहसुन का पेस्ट भी भुना जाएगा। और आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से प्याज भुना चुका है। अब इसमें हम डालेंगे दो बड़े साइज़ के टमाटर को भी महीन चॉप करके, जिसमें हम गोभी चॉप किए थे ना उसी में प्याज टमाटर सबको चॉप कर लिए हैं।
और टमाटर के साथ ही ना आपको नमक भी डाल देना है टेस्ट के अनुसार। अच्छे से मिक्स कीजिए और फिर इसे कवर कर दीजिए। दो तीन मिनट तक कवर करके पका लीजिए ताकि टमाटर ना सॉफ्ट हो जाए। अब इसमें हम डालेंगे बाकी के जो मसाले हैं वो। तो सबसे पहले यहाँ पे हम इसमें आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाले हैं। इससे तीखा बिल्कुल भी नहीं होगा, कलर बहुत सुंदर आएगा। अगर आपको तीखा पसंद है तो तीखा वाला मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें ना थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे। पानी डाल के अच्छे से मिला दीजिए, उसके बाद इसे कवर कर दीजिए। कवर करके दो तीन मिनट फिर से हम पकाएंगे। गैस का फ्लेम ना बिल्कुल कम रखिएगा, इससे ना टमाटर, प्याज, मसाले सब एक में अच्छे से मिल जाएंगे। और यहाँ पे तीन चार मिनट ढक के हम पकाए हैं। अब हम बिना ढके इसे थोड़ी देर भुनेंगे या फिर तब तक भुनेंगे जब तक मसाले से तेल अलग ना हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाला बहुत अच्छे से भुना चुका है। अब इसमें हम डालेंगे मलाई। एक बड़ी चम्मच घर का फ्रेश छाली जो होता है ना दूध के ऊपर का, वही हम डाले हैं। अगर आप मलाई पसंद नहीं करते हैं तो दो चम्मच यहाँ पे दही फेंट के डाल दीजिएगा, पर दोनों में से एक चीज़ ज़रूर डालिएगा, इससे आपका ग्रेवी ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। और यहाँ पे मसाला हमारा पूरी तरह से तैयार है। इसमें डाल देंगे पानी। तो जैसा भी आप ग्रेवी रखना चाहते हैं ना पतला गाढ़ा, उस हिसाब से पानी डाल दीजिए। पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर कवर करके इसे तब तक पका लीजिए जब तक इसमें अच्छे से उबाल ना आने लगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रेवी में बहुत अच्छे से उबाल आ गया है। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और थोड़े से धनिया का पत्ता। अच्छे से इसे मिला लीजिए और उसके बाद सारे kofte हम इसमें डाल देंगे। kofte डाल के फिर इसे मिला के कवर करके तीन चार मिनट ढक के पका लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखिएगा और थोड़ी देर आप इसे पका लीजिए ताकि ये जो ग्रेवी है ना ये kofte के अंदर तक आ जाए। तो यहाँ पे तीन चार मिनट ढक के हम पकाए हैं और आप देख सकते हैं kofte के साइज़ ना यहाँ पे डबल हो गए हैं, ग्रेवी भी गाढ़ी हो गई है। बस सब्जी तैयार है, ढक देंगे, गैस बंद कर देंगे। थोड़ी देर हम इसे ढके हुए छोड़ दिए थे और थोड़ी देर बाद आप देख सकते हैं सब्जी आपका कुछ ऐसा दिखेगा। बहुत ज़्यादा टेस्टी फुल गोभी पालक के kofte बनके तैयार है सर्व करने के लिए। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी ये kofta curry बनके तैयार होता है। बनाना भी आसान है, तो बनाइएगा, बताइएगा कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। रेसिपी अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।